नमस्कार, आप देख रहे हैं अखाड़ा और आपके साथ मैं हूं शैलेंद्र। Supreme Court की उस टिप्पणी जिसमें कहा गया कि बसपा प्रमुख Mayawati को यूपी में हाथियों की मूर्तियों में खर्च किए गए पैसे को लौटाना चाहिए, पर Mayawati की पहली प्रतिक्रिया आई है। Mayawati ने अपने आधिकारिक Twitter अकाउंट से ट्वीट कर कहा है कि वो इस मामले पर अपना पक्ष Supreme Court में काफी मजबूती के साथ रखेंगी। दरअसल नोएडा में लगी हाथी की मूर्तियों के मामले में सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने Mayawati के वकील को कहा था कि अपने क्लाइंट को बता दीजिए कि उन्हें मूर्तियों पर खर्च पैसे को सरकारी खजाने में वापस जमा कराना चाहिए। देश में मूर्ति के नाम पर राजनीति का चलन नया नहीं है। राजनीतिक दल सत्ता में आने पर अपने अपने हिसाब से चयनित नेताओं और विचारधारा वाले व्यक्तियों की मूर्तियां लगवाते आए हैं। Mayawati ने Uttar Pradesh में अपनी सरकार के कार्यकाल के दौरान नोएडा, ग्रेटर नोएडा और लखनऊ में कई पार्क बनवाए। इनमें Mayawati, कांशीराम, भीमराव अंबेडकर और हाथियों की बड़ी-बड़ी मूर्तियां हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक इन पर करीब 6000 करोड़ रुपए खर्च हुआ है। अब बसपा के साथी बने अखिलेश यादव कभी इसी मुद्दे को लेकर उन पर निशाना साधते थे। 2012 में जब अखिलेश यादव की सरकार Uttar Pradesh में आई तो उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया था। लखनऊ में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने जनेश्वर मिश्र पार्क बनवाया था। पार्क के बीच में जनेश्वर मिश्र की बड़ी सी मूर्ति लगवाई गई थी। हाल ही में प्रधानमंत्री Narendra modi ने भी गुजरात में पूर्व गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति Statue ऑफ यूनिटी का लोकार्पण किया था। ये मूर्ति दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले जैसे ही अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का मुद्दा गर्म हुआ तो योगी सरकार ने भी आनन फानन में अयोध्या में एक सौ इक्यावन मीटर की मूर्ति लगाने का ऐलान किया। देश में पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी की भी कई मूर्तियां लगी हुई हैं। साथ में कई सड़कें, स्टेडियम, स्मारक भी इनके नाम पर हैं। इसको लेकर BJP लगातार कांग्रेस पर आरोप लगाती रही है। सिर्फ उत्तर भारत में ही नहीं बल्कि अगर दक्षिण भारत का भी हाल देखें तो मूर्ति की राजनीति यहां पर होती रही है। तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री रही जयललिता के निधन के बाद उनकी पार्टी ने मूर्ति लगवाई, जिस पर काफी विवाद भी हुआ था। एआईएडीएमके के अलावा डीएमके भी करुणानिधि की प्रतिमा लगवाने की तैयारी में है। इधर महाराष्ट्र सरकार मुंबई के पास अरब सागर में छत्रपति शिवाजी की मूर्ति बनवा रही है। यानी मूर्तियों को लगाने के पीछे की मंशा जो भी हो, मूर्ति के बहाने माहौल बनाने की कोशिश हर खेमे से रहती है। और सवाल यह है कि उन पर हुए खर्चों का क्या और आखिर सियासत में क्या है मूर्तियों की माया।
तो यूपी में मूर्तियों को लेकर महाभारत शुरू हो गया है। जिस तरह से Supreme Court की टिप्पणी आई, उसके बाद सियासी खेमे के तेवर भी मामले पर बदलने लगे हैं। अभी तक के घटनाक्रम को समझें और प्रतिक्रियाओं को देखें तो लगता है कि आखिर अब मूर्तियों पर क्यों माहौल बनता नजर आ रहा है। पहले कुछ बयानों को सुनते हैं।
मैं समझता हूँ बहुजन समाज पार्टी के नेता के उनके जो वकील होंगे वो अपना पक्ष रखेंगे, अपनी बात रखेंगे। ये शुरुआती कोई ऑब्जर्वेशन हो सकती है, मेरी जानकारी में भी नहीं है, लेकिन ज़रूरी है कि वकील रहेंगे और वकील बात अपनी रखेंगे।
गलत है, लेकिन बाकी हाथियों की मूर्ति बनाना ये कौन सा गलत काम है? मैं नहीं समझता हूँ कि ये गलत कार्य है। और Supreme Court का ये जातिवादी रवैया है। मैं कल भी संसद में कह चुका हूँ, ये जातिवादी हैं।
जो बहुजन समाजवादी पार्टी का जो इलेक्शन सिंबल है, जो हाथी है, हाथी की बड़ी बड़ी स्टेचूज लगाई जा रही थी पार्क और मेमोरियल्स के नाम पे, और Mayawati की खुद की अपनी ब्रोंज और स्टोन की प्रतिमा लगाई जा रही थी। तो इसका जो पब्लिक फंड का मिसयूज हो रहा था, इसको इमीडिएट रोकने का गवर्नमेंट ने लोकायुक्ता को डायरेक्शन दिया, उसके जांच में कमेटी बनी, लोकायुक्ता के डायरेक्शन में एक रिजवी कमेटी बनी, सबके रिपोर्ट आ गए, सबके रिपोर्ट कोर्ट में लगे हुए हैं। अब ये मैटर फाइनल डिस्पोजल पे है।
तो मूर्तियों को लेकर अब सियासी महाभारत तेज होती जा रही है। आखिर सरकारी खजाने में पैसे कैसे वापस आएंगे और Supreme Court की इस टिप्पणी के बाद अब आगे क्या कुछ सियासत में होता नजर आएगा, इन्हीं तमाम मुद्दों पर आज की बहस, आज का अखाड़ा, जिसके लिए तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले उनका परिचय आपसे करा देते हैं। हमारे साथ राकेश त्रिपाठी हैं, BJP प्रवक्ता हैं, कपीश श्रीवास्तव जी हैं, सपा प्रवक्ता हैं, उमाशंकर पांडे जी हैं, कांग्रेस प्रवक्ता हैं, और साथ ही कालीचरण स्नेही जी हैं, दलित चिंतक हैं। थोड़ी देर में हमारे साथ प्रतीक सोम, Supreme Court के अधिवक्ता भी जुड़ेंगे। शुरुआत करेंगे राकेश त्रिपाठी जी आपसे ही। जिस तरह से Mayawati ने आज ट्वीट किया है और कहा है कि मामले को BJP तोड़ मरोड़ कर पेश कर रही है, कटी पतंग है।
नहीं, उन्होंने केवल BJP को ही नहीं, उन्होंने मीडिया को भी साथ साथ में क्रिटिसाइज किया है।
हम्म हम्म
मैं बहुत निवेदन के साथ एक बात कहूं, Mayawati जी ये सारी टिप्पणी करने की बजाय अगर आज उन मौलिक प्रश्नों का उत्तर देती जिसकी अपेक्षा Supreme Court ने भी की है, जिसकी अपेक्षा देश समाज से कर रहा है।
हम्म वो तो कह रही है मजबूती से पक्ष रखेंगे, वो तो कहा है कि मजबूती से पक्ष रखेंगे।
आखिर भारतीय नहीं नहीं भारतीय राजनीति में वो इकलौती ऐसी नेता हैं जिन्होंने अपने जीवित रहते अपनी मूर्ति लगाने का काम किया है।
हम्म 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 नहीं तो अपनी मूर्तियां लगा दी, ये बुरा लग रहा क्या?
इतिहास में ऐसा कोई जिक्र नहीं मिलता है और इवन राजतंत्र में भी ऐसा कोई जिक्र नहीं मिलता है।
मूर्तियां तो आप भी लगवाते आए हैं, Statue ऑफ यूनिटी तो आपकी ही सरकार ने लगवाया है।
नहीं नहीं, मैं अपनी मूर्ति की बात कर रहा हूं।
हम्म
शैलेंद्र जी, मैं निवेदन के साथ मेरी बात सुन लीजिए। मैंने जो कहा उसको शायद आपने सुना नहीं।
हम्म बताइए। हम्म।
भारतीय राजनीति के इतिहास में कोई एक नाम बताइए जिसने अपनी मूर्ति खुद लगवाई हो।
हम्म। हम्म।
कोई राजतंत्र में राजा बताइए जिसने अपनी मूर्ति खुद लगवाई हो।
हम्म।
पूरे विश्व की राजनीति में अगर हम देखेंगे तो केवल एक तानाशाह किम जोंग ऐसा है जिसने अपनी मूर्ति जीवित रहते खुद लगवाई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या Mayawati जी किम जोंग की तानाशाही से प्रभावित है कि जीवित रहते अपनी मूर्ति खुद लगवाई? पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात, दलित चेतना के नाम पर आप अपनी पार्टी का सिंबल लाखों करोड़ों रुपए के हाथी लगवा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इन हाथियों का दलित चेतना से क्या मतलब है?
हम्म।
कोई अभिप्राय समझा पाए हमें इतिहासकार, समाजशास्त्री कि ये हाथियों का दलित चेतना से क्या मतलब है?
नहीं, वो तो कह रही कि इससे पर्यटन को बढ़ावा मिलता है।
और तीसरी बात, नहीं, हाथियों से बढ़ावा मिलता है।
हम्म। हम्म, उन्होंने आज ट्वीट किया तो कहा कि इससे तो पर्यटन को बढ़ावा मिलता है।
नहीं, ती, तीसरी बात, तीस,
हम्म।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, हाथियों से कोई पर्यटन को बढ़ावा नहीं मिल रहा है।
हम्म।
तीसरी बात, जो लोकायुक्त ने अपनी जांच रिपोर्ट में कहा है, जो विजिलेंस ने अपनी जांच रिपोर्ट में कहा है कि इन भ्रष्टमारकों को बनाने में सैकड़ों करोड़ रुपए का भ्रष्टाचार हुआ है, जिसमें सरकार के कई मंत्री लिप्त रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जिन पत्थरों के से ये स्मारक बने हैं, उन पत्थरों की ढुलाई में जितना पैसा खर्च हुआ है उतनी इन पत्थरों की वास्तविक कीमत नहीं है। और ढुलाई के लिए जो नंबर दिए गए हैं ट्रकों के, वो ट्रकों के नंबर मोटरसाइकिल और स्कूटरों के निकले हैं।
हम्म।
यानी बड़े पैमाने पर लोकायुक्त की जांच में और विजिलेंस की जांच में, जिसके आधार पर अखिलेश यादव जी की सरकार ने एफआईआर भी दर्ज कराई थी, लेकिन कार्रवाई जीरो ढेला नहीं की।
हम्म। हम्म।
आज इस, इस सारी बातों पर Mayawati जी को जवाब देना चाहिए था।
हम्म।
लेकिन मैं इन सारी बातों से इतर कहूंगा, Mayawati जी के पास कोई संकट नहीं है, उनके पास पर्याप्त मात्रा में पैसा है, वो पैसा जमा कर सकती है, Supreme Court जमा करने के लिए कहेगा तो वो जमा कर सकती है, और कुछ कमी होगी तो इस समय टिकट का सीजन चल रहा है।
हम्म। हम्म। नहीं, बुरा आपको क्या लग रहा है? मूर्तियां लगाना बुरा है या मूर्तियां लगाने में जो भ्रष्टाचार हुआ वो बुरा है? हम्म।
नहीं, दोनों बातें, एक तो अपनी मूर्ति खुद लगाना, भारतीय राजनीति में इसको किसी भी स्तर पर जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन मूर्तियों पर लाखों करोड़ रुपए खर्च करना किसी स्थिति में जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है।
हम्म।
जो बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ है उस भ्रष्टाचार को किसी स्थिति में जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है।
हम्म।
और इन सारी बातों से मैं कह रहा हूं, अगर Supreme Court ये कहती है कि पैसा वापस करिए तो उनके लिए कोई संकट भी नहीं है।
हम्म।
वो टिकट के दाम थोड़ा और बढ़ा दे और थोड़ा सरचार्ज और लगा दे तो आसानी से वो पैसा भी इकट्ठा कर लेंगे।
हम्म।
और अब तो उनके साथ अखिलेश यादव जी भी हैं और खनन घोटाले के बड़े पैसे उनके पास भी हैं, मिलजुल करके दोनों लोग बोझ उठा लेंगे, किसी तरह का कोई संकट नहीं है।
हम्म। कपिल श्रीवास्तव जी।
जी, हमने राकेश भाई को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना है और वो पेशे से अधिवक्ता हैं, हम भी पेशे से अधिवक्ता हैं।
हम्म।
उम्मीद करते हैं कि हमारी भी बातों को वो बहुत ध्यान से सुनेंगे और पूरी चेष्टा करेंगे कि पहले सुन लें फिर हमारा काउंटर करेंगे।
वो तो हर घटनाक्रम पर ध्यान से नजर बनाए हुए हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है। देखिए, एक बात बताऊं कि सबसे पहली चीज़ ये है कि कोई ऐसे व्यक्ति को उंगली नहीं उठानी चाहिए जिसकी तीन उंगली उसकी ओर खुद इशारा कर रही हो।
हम्म।
तो राकेश जी, आप भी उसी में से एक हैं, कोई अलग नहीं है। भ्रष्टाचार का आरोप आप लगा रहे हैं, लेकिन आज तक आप बता नहीं पाते हैं कि कोई चार्जशीट दाखिल हुई, कौन जेल चला गया, क्या वर्डिक्ट आ गया कोर्ट का। दूसरी चीज़, जो अभी कोर्ट का वर्डिक्ट तो आना बाकी है। कोर्ट ने एक कोर्ट चलती है तो कुछ बातें कह दी जाती हैं, वो आप भी अधिवक्ता हैं, हम भी अधिवक्ता हैं, हम लोग इस बात को टिप्पणी की है, एक साधारण टिप्पणी है।
टिप्पणी की है कोर्ट ने।
अगर हम ये मान लें कि उन्होंने ये कहा कि जो मूर्तियां लगाना है ये पब्लिक का पैसा बर्बाद करने के समान है, तो वो तो सारे दल के लोगों ने अपने अपने समय में किया है। दूसरी चीज़, एक चीज़ मैं और कहना चाहता हूँ कि देखिए, मूर्तियां लगाना ये एक आदर्श होता है कि हम अगर मूर्ति लगा रहे हैं उससे तमाम लोगों की भावनाएं जुड़ी होती हैं, वो आदर्श के रूप में उनको लेते हैं।
हम्म।
जैसे आप महात्मा गांधी को ले लीजिए, मैं किसी भी लीडर को कम या बड़ा करके नहीं बताना चाहता। तीसरी चीज़ मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि हमारे राकेश त्रिपाठी जी ने बड़ी अच्छी बात कही कि जिंदा रहते हुए किसी को अपनी मूर्ति नहीं लगानी चाहिए। चलिए आपकी बात हम मान लेते हैं। ये जरा कैमरामैन अगर कोई दिखा दें तो ये मूर्ति है योगी और मोदी जी की, जो कि ये आप दिखा लें इसे, ये कुंभ में लगाई गई है। अब प्रश्न इस बात का नहीं है कि ये कै सौ करोड़ की है या कै हजार करोड़ की है, ये मूर्ति है, चीज एक ही है कि आप किसी को बम से मार दो या आप किसी को चाकू से मार दो या गर्दन दबा दो, तो बात एक ही होती है। इसलिए राकेश भैया ऐसी कोई बात नहीं कहनी चाहिए हैं।
हम्म।
जहां तक माननीय Supreme Court की बात है, बिल्कुल आपको अवसर मिलेगा, बिल्कुल आपको अवसर मिलेगा। दुनिया के सारे लोग भ्रष्टाचारी हैं, अखिलेश जी भी खनन माफिया हो गए, Mayawati जी को इन्होंने भी माफिया कह दिया, वो टिकट बेचती हैं, और भारतीय जनता पार्टी क्या क्या बेचती है ये भी देश जान रहा है।
हम्म। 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 नहीं, मूर्तियाँ लगाने को आप सही मानते हैं कि गलत?
देश को बेचना नहीं, बात हम शैलेंद्र जी, अब उन्होंने कही है कुछ बातें इससे इतर, तो
कपिल जी। हम्म।
भ्रष्टाचार को भी जोड़ा।
हमें भी कह लेने दीजिए।
हम्म।
राफेल पे तीस हजार करोड़ का घोटाला का आरोप कांग्रेस ने इनके ऊपर लगाया है, ठीक है। तमाम चिक्की घोटाला, व्यापम घोटाला, रिलायंस पाइपलाइन घोटाला, रमन जी का जो है चावल घोटाला और आनंदीबाई पटेल का जो है जमीन घोटाला, तमाम ऐसे घोटाले हैं।
चावल।
तो उस पर ये इन्होंने तो एफआईआर तक नहीं दर्ज की।
नहीं, जब चुनाव के दौरान तो अखिलेश यादव ही कहते आ रहे थे, मूर्तियों पर सवाल खड़े कर रहे थे, अब साथ में दोस्ती आ गई तो समर्थन करने लगे।
शैलेंद्र जी, हम आपके बात का जवाब देंगे, लेकिन हमें भाजपा का जवाब दे लेने दीजिए कि त्रिपाठी जी बहुत अच्छे इंसान हैं, हमारी बात पूरी तरह सुनते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छे सवाल भी तो किए उन्होंने आपसे।
नहीं नहीं, बिल्कुल इसीलिए उनका जवाब दे रहे हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने किए गए भ्रष्टाचार पे, क्योंकि कोतवाल इस समय आप हैं, आप अपने ऊपर कोई एफआईआर नहीं लिख रहे हैं, जाने दीजिए, 2019 में आपके विदाई का समय आ गया है।
हम्म।
इनकी सबसे बड़ी बात बता दें शैलेंद्र, एक मिनट, एक मिनट मैं कह दूं कि इनकी सबसे बड़ी बात क्या है कि ये कत्ल करते हैं पर खुद को कुछ नहीं कहते, और कोई दूसरा आहें ले लेता है तो उसको ये बदनाम कर देते हैं।
नहीं, मूर्तियों पर महाभारत क्यों, आप तो ये बताइए ना। हम्म। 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 हम्म।
ये इनकी, ये इनकी फितरत है, यही इनकी प्रकृति है।
राकेश त्रिपाठी जी, ऐसा है क्या? हम्म। ठीक है, राकेश त्रिपाठी जी।
देखिए, मैं इतनी सारी बातों में एक बार भी इन्होंने जवाब नहीं दिया कि विजिलेंस की जिस जांच के आधार पर समाजवादी पार्टी की सरकार ने एफआईआर लिखाई थी उसका क्या, लोकायुक्त की जांच में की रिपोर्ट के आधार पर जो बातें निकल करके आई उसका क्या।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब वैधानिक डॉक्यूमेंट्स हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के आरोप केवल नहीं है। ये बहुत, ये बहुत गंभीर प्रश्न है जिन प्रश्नों पर एक बार भी कपीश जी जो काबिल अधिवक्ता भी हैं उन्होंने एक बार भी इन बातों का जवाब नहीं दिया।
हम्म।
तीसरी बात, इन्होंने कहा कि प्रयागराज में कुछ मूर्ति लगी है।
माननीय मित्र, मैं बिल्कुल आपका जवाब देना चाहता हूं, बिल्कुल मैं आपका जवाब लूँ, फिर आप आगे बोल लीजिएगा।
अरे भाई, अरे नेताओं के पोस्टर कटआउट्स को और उनको अगर आप ब्राउन्ज की मूर्तियाँ जो सरकारी खर्चे से लगी हैं, अरे भाई अगर योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में सरकारी खर्च से कहीं कोई मूर्ति लगी हो सरकारी खर्च से लाखों करोड़ रुपए खर्च करके, तो निश्चित तौर पर आप तुलना करिए।
पोस्टर कटआउट नहीं है, ये मूर्ति है। पोस्टर कटआउट नहीं है, ये मूर्ति है, ये मूर्ति है सर, और ये कुंभ के अंदर लगी हुई है, और इन्होंने पांच हजार करोड़ रुपए इस कुंभ पे खर्च किए हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी को एक बात स्वीकार करनी चाहिए कि आप चार सौ सड़सठ करोड़ रुपए तो गाय माता जी और साण पिताजी पे और तमाम अन्य चीज पे खर्च करते हैं, लेकिन सौ मात्र सौ करोड़ रुपया आप बेरोजगारों पे खर्चा करते हैं, आप ढाई सौ
अरे भाई कुंभ पर खर्च और सैफई पर खर्च, सैफई के नंगे नाच पर खर्च नहीं किया है। आपको शर्म नहीं आती है? आप प्रयागराज के कुंभ को, आप प्रयागराज के कुंभ की तुलना कर रहे हैं। आप प्रयागराज का कुंभ जिसको यूनेस्को धरोहर मानता है, पूरा विश्व धरोहर मान रहा है,
ठीक है, हम्म,
करोड़ रुपए संस्कृत विद्यालयों पे खर्चा करते हैं,
लाखों करोड़ों करोड़ लोग वहां पर आ रहे हैं
मूर्तियों पर
और आप प्राविधिक
दर्शन करने के लिए, डुबकी
महाभारत है, ठीक
विद्यालयों यानी आईटीआई और, और पॉलिटेक्निक पे मात्र दस करोड़ रुपए देना चाहते हैं।
लगाने के लिए श्रद्धालु आ रहे हैं, और आप, आप कह रहे हैं कि कुंभ में पैसा खर्च किया है।
दूसरी बात मैं आपको कह दूं, जो लोकायुक्त की जांच हुई, उन्होंने जो रिपोर्ट दी, उस समय की जो गवर्नमेंट थी, गवर्नमेंट किसी की होती नहीं है, ना वो अखिलेश यादव की होती है, ना वो, ना वो
नहीं, कैसे, ये कैसे बातें कर रहे हैं भाई? आप, आप करिए सैफई में नंगा नाच करिए सरकारी खर्च पर, अब क्यों नहीं हिम्मत हो रही है अखिलेश यादव जी सैफई में नंगा नाच करावे?
ठीक है।
आप नंगा
योगी आदित्यनाथ की
सवाल यही है
नाच नहीं हो पा रहे सैफई
होती है।
कि गवर्नमेंट
में।
गवर्नमेंट इस प्रदेश की जनता की होती है।
किसी की भी रही हो, आखिर मूर्तियों का ये प्रचलन क्यों और आखिर मूर्तियों पर महाभारत क्यों?
उसने विधिक कार्रवाई की और उसने एफआईआर दर्ज कराया।
ठीक है, उमाशंकर पांडे जी, ठीक है, कपीश जी आपकी बात आ गई,
ये आपका काम है। दो साल से आप सत्ता में हैं, मुझे बताइए ना कि आपने क्या एक्शन लिया इन दो साल में।
ठीक है, अभी वो जवाब दे देंगे कपीश जी, आप जवाब दे देंगे वो। उमाशंकर जी, जिस तरह से मूर्तियों पर महाभारत हो रही है, सरकारें कोई भी रही हो, मूर्तियों का प्रचलन राजनीति में पुराना रहा है, लेकिन आखिर इस पर महाभारत क्यों और मूर्ति की सियासी माया क्या?
और देखिए, सिर्फ मूर्तियों की ही बात नहीं है, मुझे लगता है इसमें कुछ और जोड़ बातें जोड़ ली जाएं।
हम्म हम्म
किताबें भी लिखी जाती हैं, कविताएं भी लिखी जाती हैं, जो समाज के लिए प्रेरणादायक हैं या जिनका देश को आगे बढ़ाने में कुछ योगदान है, उस विचारधारा से जुड़े हुए लोग जब भी जिस किसी भी पोजीशन में रहते हैं वो अपने प्रेरणा स्रोत को आगे बढ़ाने का काम करते हैं।
हम्म हम्म पर साहब साठ हजार के हाथी लगा दिए गए, उनसे कौन सी प्रेरणा मिल रही?
और देखिए, मैं उस पर आ रहा हूँ, मैं उस पर आ रहा हूँ।
हम्म
अभी तमाम सारी बातें हुई, उसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू जी से लेके इंदिरा गांधी जी तक का नाम आया।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हों या सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हों, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी हों, इन लोगों पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठना चाहिए, क्योंकि ये वो लोग हैं।
हम्म नहीं, प्रश्न चिन्ह उन पर नहीं है, प्रश्न चिन्ह इन बातों पर है कि जब उनकी प्रतिमा लग जाती है तो ऐसा लगता है कि उनके नाम पर जो राजनीति चलती है वो उस खेमे में चली गई, असुरक्षा की भावना आती है, इसलिए राजनीति होती है।
मैं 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 बात पूरी कर लूं शैलेंद्र जी, शैलेंद्र जी, मैं क्या मैं बात पूरी कर लूं? शैलेंद्र जी, मैं बात पूरी कर लूं। अब मेरे बात पूरा करने के बाद आपका कोई प्रश्न अनुत्तरित अनुत्तरित रह जाए तो प्लीज़ मुझे फिर से पूछिएगा।
हम्म हम्म हम्म
उन लोगों को तमाम भारतीय जनता पार्टी जैसे अवसरवादी नेताओं के साथ जोड़ना ठीक नहीं होगा।
हम्म
इन लोगों ने अपनी अपना पूरा जीवन, अपनी पूरी जवानी देश को आज़ाद कराने में और देश को बनाने में बर्बाद कर दिया।
पर आरोप तो वो आप पे यही लगाते आए हैं।
पंडित जवाहरलाल नेहरू जी 1920 से लेके 1940 तक 10 साल जेल में रहे।
हम्म हम्म
ये किस लिए रहे, किसके लिए रहे?
हम्म
इस देश के लिए रहे। अगर उनको प्रेरणा स्रोत मानकर अगर आज देश के लोग उनको कुछ श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि उस पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठना चाहिए।
हम्म पर सरदार पटेल की प्रतिमा का जब अनावरण किया था तो पीएम मोदी ने यही कहा था कि कांग्रेस ने उपेक्षा की है उनकी। जब अंबेडकर स्मारक का भी उन्होंने यहां पर अनावरण किया था तब भी यही सवाल उठाए थे।
अगर नहीं नहीं शैलेंद्र जी, शैलेंद्र जी, कांग्रेस ने कभी सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति पर ना तो प्रश्न चिन्ह उठाए, वरन स्वागत किया।
हम्म हम्म
हाँ, ये ज़रूर है कि भारतीय जनता पार्टी उनसे अगर प्रेरणा ले रही थी तो ये थोड़ा सा पूरे देश के लिए आश्चर्यजनक बात थी, क्योंकि जिस सरदार पटेल और उनकी सोच का लगातार आरएसएस और जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी ने विरोध किया, उस वही एकाएक इतने प्रेम में आ गए कि वो मूर्ति लगाने लगे।
हम्म। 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 हम्म।
इस पर ये आश्चर्यजनक बात थी।
राकेश त्रिपाठी जी जवाब दीजिए।
नहीं नहीं, मुझे अभी मेरी बात पूरी नहीं है।
हम्म। हम्म।
नहीं नहीं, उमाशंकर जी ने अभी एक बार
दूसरी बात, जो Supreme Court का,
हम्म।
भी नहीं कहा कि Mayawati जी का व्यक्तिगत तौर पर अपनी मूर्ति लगाना क्या उसको वो न्यायोचित मानते हैं, न्यायसंगत मानते हैं?
मैं उसी पर तो आ रहा हूं राकेश जी, बस मुझे आप मुझे 10 सेकंड दे दीजिए,
मैं लंबी उम्र की कामना करता हूं Mayawati जी की।
हम्म।
Mayawati जी अगर जब नहीं रहेंगी तो
मैं उसी पर आ रहा हूं।
हम्म।
उनकी मूर्तियां जरूर लगे, उसमें किसी प्रकार की आपत्ति नहीं है। आज मान्यवर कांशीराम जी की मूर्तियां लगी हैं, हम उसका स्वागत करते हैं और हमारी सरकार भी मान्यवर कांशीराम जी के नाम पर सड़कें बनाने की पक्षधर है।
हम्म। हम्म।
जितने भी महापुरुष हैं उनके ना रहने पर उनकी स्मृतियों को सजो करके उनसे लोग प्रेरणा लें, ये बात बिल्कुल वाजिब है।
हम्म।
लेकिन पूरी भारतीय राजनीतिक इतिहास में एक भी उदाहरण नहीं है Mayawati जी के सिवा कि जीवित रहते उन्होंने अपनी मूर्तियां लगवाई हैं। मैंने पूरी इतिहास जो है उसको खंगाल कर देखा, एक भी नाम नहीं मिला।
नहीं, मैं बताता हूं राकेश जी,
एक नाम केवल विश्व में हमें मिला किम जोंग का,
राकेश भाई, मैंने तो कुंभ का उदाहरण दे दिया,
राकेश जी,
जो तानाशाह है।
हाँ।
जहाँ योगी जी और मोदी जी की मूर्ति लगी हुई है, जहाँ योगी जी और मोदी जी की मूर्ति लगी हुई है, क्या बात कर रहे हैं आप?
राकेश जी, राकेश जी, राकेश जी, आप शायद भूल रहे हैं, वेस्ट बंगाल में जहां आप संघर्ष कर रहे हैं, तरह तरह के खेल खेल रहे हैं आप, वहां आपने मोदी जी का मूर्ति तो छोड़िए, आपने मंदिर बना दिया।
ये तो ये तो अभी दिखा दिया इन्होंने। ओ हो हो
<laughs> सही बात है, सही
गुजरात में आपने मोदी
वाह वाह
बात है।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं,
जी का मंदिर बना दिया,
वाह, वेरी गुड।
बिल्कुल नहीं भैया।
और यही नहीं, आपने गोडसे का भी मंदिर बनाया, आपने गोडसे का भी मंदिर बनाया।
किसी किसी व्यक्ति ने बना दिया हो, किसी व्यक्ति ने बना दिया हो, आप बना लो ना। आप राहुल जी की मूर्ति घर में स्थापित करो, कोई दिक्कत नहीं है।
और दुर्भाग्य इस देश का यह है, सुन लीजिए राकेश जी, सच कड़वा होता है, दुर्भाग्य इस देश का यह है कि जिस दीनदयाल उपाध्याय का आजादी की लड़ाई से लेके देश बनाने में कोई योगदान नहीं रहा, आपने उनको महिमा मंडित करने का काम किया है, उनके नाम पर रेलवे स्टेशन बनाने का क्या हक है?
लेकिन सरकार के पैसे से राहुल गांधी जी अपनी मूर्ति बना ले, सरकार के पैसे से Mayawati जी अपनी मूर्ति बनाए, तो निश्चित तौर पर आपत्ति व्यक्त होगी। नहीं नहीं, मंदिर आप, मैं चुनौती देकर कह रहा हूं उमाशंकर जी, आप बताइए, क्या पश्चिम बंगाल में मूर्ति सरकारी खर्च पर बनाई गई है? क्या पश्चिम बंगाल में कोई मंदिर सरकारी खर्च पर बनाया गया है?
मैं इस चैनल पर आपको चुनौती दे रहा हूं राकेश जी, आप बताइए पंडित दीनदयाल उपाध्याय का देश की आजादी में और देश बनाने में क्या योगदान है?
कैसी बात कर रहे हैं? और हम उसके भी पक्षधर नहीं हैं। हम मानते हैं कि किसी भी जीवित व्यक्ति का ना मंदिर होना चाहिए ना उसकी मूर्ति होनी चाहिए। अरे भाई, आप दीनदयाल उपाध्याय जी पर आज विदेशों में रिसर्च हो रहा है, आपको शर्म आनी चाहिए।
होने
आप अंत्योदय का नारा देने वाले, उनका सिद्धांत लिखने वाले, एकात्म मानव दर्शन देने वाले ऐसे व्यक्ति के बारे में, अरे भाई आप, आप महिमा मंडन करो नेहरू जी का। मैं बिल्कुल नेहरू जी के लिए कोई अपशब्द नहीं व्यक्त कर रहा हूं, लेकिन आप दीनदयाल जी के लिए अपशब्द व्यक्त करें, उनके लिए दुर्भावना रखें, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
नहीं, मैं अपशब्द नहीं बोल रहा हूं, मैं योगदान आपसे पूछ रहा हूं, आप बता दीजिए।
हर पार्टी के जो उनके नेता हैं, जो उनके मेंटर हैं, जो उस पार्टी को शुरू करने वाले हैं, वो समाज में एक महत्वपूर्ण रोल रखते हैं।
हो सकता है मेरी मेरी जानकारी हो सकता है कम हो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में, हो सकता है
नहीं, सवाल
मैं तो मान्यवर कांशीराम
मेरी
ये नहीं कि
जी की प्रशंसा कर रहा
जानकारी कम हो,
मूर्तियां किसकी लग
हूं।
आप मेरी
रही, सवाल ये है कि सार्वजनिक
नहीं, मैं
जानकारी बढ़ा
पैसे का
तो मान्यवर
दीजिए, मैं
दुरुपयोग ना हो।
कांशीराम जी की प्रशंसा कर रहा हूं।
आपको चुनौती दे रहा हूं,
हम बड़ा मन रख रहे हैं,
उमा शंकर जी, सवाल ये नहीं कि
मेरी
हम
मूर्तियां किसकी लग
जानकारी आप बढ़ाइए
बड़ा मन रख रहे हैं।
रही हैं।
हम सरदार पटेल को कभी भी कांग्रेस के नेता के रूप में नहीं देखते हैं,
राकेश जी।
हम्म।
लेकिन यह बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी, जिन पर
ठीक है,
नहीं, आप बताइए, हो सकता है, मैं तो कह रहा हूं मेरी जानकारी हो सकता है कम हो, आप बढ़ाइए मेरी
आज विदेशों की तमाम यूनिवर्सिटियों में रिसर्च हो रहा हो, आप आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में इस प्रकार की
ठीक है, महापुरुषों पर
जानकारी,
टिप्पणी कर रहे हैं, ये
सियासत नहीं,
मैं आपको चुनौती दे रहा
बहुत शर्मनाक है,
महापुरुषों पर
हूं।
बहुत
क्या योगदान
सियासत नहीं, आज
दुर्भाग्यपूर्ण, दुखद है।
है पंडित दीनदयाल उपाध्याय का?
सार्वजनिक पैसे के दुरुपयोग का सवाल है।
आप बताइए ना, मेरी जानकारी कम है,
ठीक है, उमाशंकर जी आपकी बात आ गई। कालीचरण सनेही जी,
अरे भाई आप पढ़िए जाकर के एकात्म
अखाड़ा के
ठीक है,
मानव दर्शन, आप पढ़िए जाकर के
दर्शक भी जान जाएँगे, आप बता तो दीजिए।
ठीक है,
अंत्योदय,
मैं चुनौती दे
महापुरुषों पर सियासत नहीं,
उसके बाद आपको समझ में आएगा।
रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कोई योगदान नहीं है, ना संघ का
ये सरकार का फैसला है कि वो किस महापुरुष की मूर्ति लगाती है।
जरा पूछिए।
योगदान है और ना ही पंडित
हम्म
अरे भाई
दीनदयाल
ठीक है, उमाशंकर
योगदान, योगदान
उपाध्याय जी का
जी आपकी बात आ
केवल राहुल
योगदान है।
गई, आ गई,
और,
गांधी जी का है,
उमाशंकर जी आपकी बात आ गई।
और अगर योगदान था राकेश जी
केवल राहुल गांधी जी का। त्वमेव
हम्म
तो आपने फिर पीडीपी के साथ सरकार नहीं बनाई होती।
माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधु सखा सखा त्वमेव। करिए ना आरती, घुमाइए ना आरती की थाली आप राहुल गांधी जी के इर्द गिर्द
ठीक है, कालीचरण सनेही जी, जिस तरह से यहाँ पर मूर्तियों पर
जी जी
और प्रियंका जी की ओर और प्रियंका जी के बच्चों की ओर घुमा लीजिएगा।
सियासत हो रही है, कोर्ट की टिप्पणी को भी देख लें, सार्वजनिक धन के दुरुपयोग के मामले भी देख लें, उसके बाद इस तरह की मूर्तियों पर सियासत को लेकर क्या कहेंगे आप?
देखिए, असल में बात यह, देखिए एक एक विषय, एक एक जा, एक जातिवादी मानसिकता के तहत हमारा देश कृषि प्रधान, देख नहीं नहीं कोर्ट की कोर्ट पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि कोर्ट ने भी अभी जो है केवल कहा भर है और ये कहा है कि आप लोग उस दिन दो, दो अप्रैल को यहाँ पर पक्ष रखिएगा।
बीएसपी आरोप लगा रही है कि उनके महापुरुषों के नाम पर यहाँ पर सियासत की जा रही है, जातिवादी फैसले किए जा रहे हैं। हम्म कोर्ट की कैसे जातिवादी मानसिकता हो सकती? हम्म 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 हम्म
अभी अंतिम फैसला तो कोई है ही नहीं, लेकिन जो है मीडिया और तमाम लोग जो है उसको अंतिम फैसला मान करके चर्चा कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
मैं ये कह रहा हूँ, मैं इस बात को कह रहा हूँ कि इस देश में मूर्ति केवल भगवान या अपने देवी देवताओं देवताओं की लगती थी, लेकिन जिस देश में दलितों को इंसान ही नहीं समझा गया वो मूर्ति के रूप में कैसे बर्दाश्त करेंगे?
हम्म हम्म हम्म
सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि एक मानसिकता है, माने ये मैं मानता हूँ, आप देखते हैं कि ये मूर्तियों का देश है और मूर्तियों की राजनीति लगातार चल रही है, तो जहाँ परमात्मा की या देवी देवताओं की या फिर महापुरुषों की मूर्तियाँ लगती थी, लेकिन जिनको इस देश में आदमी ही नहीं माना गया, इंसान ही नहीं माना गया, उसकी मूर्ति लगे तो इनको परेशानी हो रही है।
हम्म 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 हम्म
सबसे बड़ी बात यह है।
मैं बहुत
और
हम्म हम्म
कठोरता से आपत्ति व्यक्त कर रहा हूँ।
नहीं नहीं दूसरी बात, दूसरी दूसरी त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी, त्रिपाठी जी, मैं थोड़ा
बाबा साहब भीमराव रामजी अंबेडकर की मूर्तियाँ गांव-गांव, कस्बों कस्बों, शहरों शहरों तक लगी हुई हैं।
हम्म
एक मिनट, नहीं त्रिपाठी जी, नहीं त्रिपाठी जी, मुझे अपनी थोड़ी, मुझे मुझे थोड़ी बात, मैं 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 थोड़ी बात त्रिपाठी जी, लेकिन मुझे बात तो कहने दीजिए,
आप, आप, आप ये बात कह करके दलितों को बार-बार अलग करने का प्रयास मत किया करिए। दलित इस देश के पूरे निवासी हैं, हर हक हुकूक को रखते हैं। भारत के संविधान से उनको वो हर अधिकार प्राप्त है जो किसी अन्य निवासी को है। आप दलितों को अलग थलग करने का काम मत करिए। दलित चिंतक होने के नाम पर आप दलितों के शोषण
नहीं, लेकिन त्रिपाठी जी आपने उसी
त्रिपाठी जी जरा बात करने दीजिए,
करने का काम करते हैं,
संविधान का
मुझे मुझे बात
आप दलितों के विरुद्ध
हर कदम पर विरोध
कर, मुझे
बातें कर रहे हैं।
किया है, हर कदम पर आपने संविधान का अपमान किया है।
बात करने दीजिए अपनी, भाई मुझे मुझे अपनी बात रखने
नहीं नहीं,
आपको
दीजिए।
आप गलत बात कह रहे हैं।
50 साल लग गए
मैं मैं ये कह,
आप दलितों को अपमानित
देश का तिरंगा
देखिए
करने का काम कर रहे हैं।
झंडा
दलितों को अपमानित
दूसरी बात,
नागपुर में फहराने में,
करने का काम बंद करिए।
हाँ
दल-, दलित
आपको 50
नहीं नहीं
चिंतकों के नाम पर
साल लग गए
मुझे अपनी बात
जितना दलितों का अपमान दलित
देश का
रखने
चिंतकों ने करने का काम किया है,
राष्ट्रगान स्वीकार करने
ठीक है,
देखिए
में।
कालीचरण जी को बोलने दीजिए
टीवी डिबेट्स में बैठ करके दलित चिंतक
मुझे
पहले।
कहते
मुझे मुझे
हम्म
हैं अपने आप को।
त्रिपाठी जी, मैं आपका पूरा सम्मान करता हूँ।
राकेश जी पहले कालीचरण जी की बात आ जाने दीजिए।
मैं मैं थोड़ी बात आपकी बात से असहमति हो सकती है, मैं थोड़ा निवेदन ये भी करूँगा, जैसा कि हम सभी जानते हैं, एक चुनी हुई सरकार ने अपने कैबिनेट के द्वारा डिसीजन लिया, जो भी लिया, अच्छा बुरा जो भी लिया है, और उस सरकार ने उन मूर्तियों के लिए समर्थन प्राप्त किया।
हाँ। हम्म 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 हम्म
ठीक है, माना कि अभी अंतिम तो निर्णय आया नहीं, माना कि अंतिम निर्णय आता है कि वसूल किया जाए, तो मैं सोचता हूं कि अब सरकार भरे।
हम्म हम्म टिप्पणी है, टिप्पणी है। हम्म
भाई सरकार का एक निर्णय है, चाहे गलत हो चाहे गलत चाहे सही हो, लेकिन यदि सरकार के द्वारा कोई गलती हुई है, इसको यदि Supreme Court मान लेती है तो राज्य सरकार उसकी भरपाई करेगा, क्योंकि सरकार तो निरंतर प्रक्रिया है, उसमें गलत सब सही का सवाल नहीं है।
हम्म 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 हम्म
सरकार ये, ये केवल Mayawati जी का व्यक्तिगत फैसला ना मानिए, एक चुनी
नहीं तो हम्म हम्म
मैं, मैं, मैं तर्कों से बताता हूं
हुई सरकार ने फैसला लिया है।
नहीं, अगर एक कोई गलत सर, सरकार कोई गलत फैसला ले लेगी तो अगली सरकार फिर कैसे उसकी भरपाई करेगी?
हाँ नहीं माना कि Supreme Court की नजर में, Supreme Court जैसे अभी
फिर तो ये तो स...
क्या सरकारी
माननीय नहीं
हम्म
अधिकारी, सरकारी अधिकारी और
हमारे त्रिपाठी जी ने कहा,
हम्म
कर्मचारी की कैपेसिटी में किसी भी प्रकार की कोई गलती
त्रिपाठी जी ने कहा कि बहन जी अपनी जेब से भर दें।
हम्म
मैं ये कह रहा हूं कि बहन जी ने जैसे इस समय कोई निर्णय लिया होता, एक चुनी हुई सरकार की मुख्यमंत्री के कैबिनेट ने एक निर्णय लिया है,
करता है तो उससे व्यक्तिगत तौर पर यह जुर्माना वसूला जाता है, व्यक्तिगत तौर पर पर भरपाई की जाती है। यह नहीं कि सरकारी कर्मचारी होते हुए या सरकारी अधिकारी होते हुए
हम्म
उस नहीं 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 मैं कहता
उसने कोई गलत काम किया है, कोई नुकसान पहुंचाया है तो उसकी भरपाई सरकार करेगी।
हम्म
नहीं नहीं सर, नहीं नहीं आखिरकार सर, अरे भाई सर,
अगर Mayawati जी ने कोई गलत फैसला लिया है और कोई राजस्व का नुकसान किया है, कमाई
हम्म
नहीं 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 तो फिर तो फिर तो फिर ये है तो अभी
लूटने का काम किया है, उसको अगर अगर अलग अलग मदों में गलत तरीके से उपयोग करने का काम किया है तो Mayawati जी
चलिए ठीक है, मामला यहाँ पर कोर्ट का
हाँ
व्यक्तिगत
है, कोर्ट की बात है
अभी अभी
तौर पर उसके लिए जिम्मेदार होंगी,
तो कोर्ट की कोर्ट
अभी अंतिम फैसला तो
बहुजन समाज पार्टी
की स्थितियों को पहले समझ लेते
कोई आया नहीं है,
उसके लिए पार्टी के रूप में जिम्मेदार होंगी।
हैं। ठीक है, प्रतीक सोम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, प्रतीक सोम जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अधिवक्ता हैं Supreme Court के।
अभी अंतिम फैसला नहीं आया है।
प्रतीक जी, जिस तरह से Supreme Court की टिप्पणी आई थी उसके बाद आज Mayawati का ट्वीट भी आया है, क्या कुछ का, देखा जाए तो कोर्ट के नजरिए से था इस पूरे मामले में?
देखिए, कोर्ट ने तो अपना रुख ऑलमोस्ट साफ कर ही दिया है।
हम्म
जब एक oral observation honourable chief justice of India ने कहा है that she should pay back, तो उसका मेरे को लगता है 2 अप्रैल के ऑर्डर पे जरूर इम्पैक्ट आएगा और ऑलमोस्ट आप यही मान के चलिए कि इसी लाइंस पे ऑर्डर होंगे।
हम्म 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 हम्म
देखिए, एक बात बहुत क्लियर है कि ये जो भी ढाई हजार करोड़ रुपए के आसपास का पैसा है, ये कोई पार्टी फंड का पैसा इस्तेमाल नहीं हुआ।
हम्म सार्वजनिक धन का दुरुपयोग माना है कोर्ट ने।
जो भी पैसा इस्तेमाल हुआ है वो एक ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स का मनी है।
हम्म
जी जी, अगर देखिए, एक ऑनेस्ट टैक्स पेयर का पैसा इसके अंदर लगा है और ये जो पिटीशन है रविकांत जी की, ये कोई आज की पिटीशन नहीं है, ये सन 2009 में उन्होंने फाइल की थी।
हम्म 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 हम्म
उसके अंदर आ, काफ़ी चीज़ें हैं, इलेक्शन कमीशन को भी डायरेक्शंस थी कि जो आगे इलेक्शंस हुए उसके अंदर जो उनका सिंबल है, जो हाथी का सिंबल है, उसको कवर कर दिया जाए जब कैंपेनिंग खत्म हो जाए।
हम्म हम्म हम्म
तो इससे एक डायरेक्ट कोरिलेशन होता है कि जब आपने अपनी पब्लिसिटी या अपनी पार्टी की पब्लिसिटी के लिए किसी चीज़ कोई पैसा खर्च किया तो वो स्टेट एक्सचेकर के अंदर हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
तो I think it is going to be a tough time for Mayawati ji और ये पैसा उनको हो सकता है कि वापस जो है गवर्नमेंट को देना पड़े।
हम्म
गवर्नमेंट
ठीक है, सवाल यहीं पर है कि सार्वजनिक धन का दुरुपयोग आखिर क्यों किया गया और इस पर अब सियासत किस तरह से अब रूप लेगी, इन तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे, बहस जारी रहेगी, लेकिन फिलहाल यहाँ पर कहीं छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और सवाल यही है कि अगर सार्वजनिक धन का दुरुपयोग हुआ है तो आखिर उसकी भरपाई कैसे होगी, मूर्तियों की सियासी माया क्या है और आखिर मूर्तियों को लेकर आखिर माहौल कौन बना रहा है और इसके सियासी नफा नुकसान को देखते हुए महापुरुषों की सियासत को, महापुरुषों को अपने अपने खेमे में कर कर वोट का सौदा करने के लिए ये कैसी सियासत। कपिल श्रीवास्तव जी, जिस तरह से ब्रेक से पहले प्रतीक सोम जी ने बताया कि बड़ा मामला था, सार्वजनिक धन का दुरुपयोग हुआ था, अगर कोर्ट की टिप्पणी सामने आई है तो आखिर इसका विरोध क्यों?
जी। नहीं, कोर्ट की टिप्पणी का कोई विरोध नहीं है, कोर्ट की टिप्पणी का कतई कोई विरोध नहीं है।
हम्म
मैं ये
नहीं, फिर आप इसे BJP की साजिश क्यों बता रहे हैं, कटी पतंग क्यों बता रहे हैं, मीडिया को भी इन्वॉल्व बता रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, देखिए कहीं ना कहीं से इनका इन्वॉल्वमेंट होगा तभी इस तरह की बात उन्होंने कही होगी।
हम्म हम्म तो इस तरह की फिजूल खर्ची को क्या जायज मानते हैं आप?
हम अपनी बात कह सकते हैं। नहीं, मैं मैं इसी बात पे आना चाहता हूँ।
हम्म
बहुत अच्छी बात है। देखिए, कोर्ट की मंशा ये नहीं है कि सिर्फ Mayawati जी के लिए, कोर्ट की मंशा निश्चित तौर पे इस बात पे आएगी क्योंकि कोर्ट व्यापक उसके आर्डर्स को इन एवेल करती है।
हम्म
यहाँ सारे अधिवक्ता, इसमें कम से कम तीन अधिवक्ता तो बैठे हुए हैं।
हम्म
मैं एक चीज़ ये कहना चाहता हूँ कि अगर एक मूर्ति के लिए बात ये आती है तो और तमाम मूर्तियाँ लग रही हैं।
हम्म
अभी गोरखपुर विश्वविद्यालय का नाम बदला गया और उसको दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय रखा गया।
हम्म हम्म
गोरखपुर विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन में दीनदयाल जी की कम से कम कुछ नहीं तो 22-25 फीट की ऊंची मूर्ति लगी है, वो कांसे की बनी हुई मूर्ति है, कई सौ करोड़ की है। तो भाजपा को भी उठाना पड़ेगा, सपा भी।
कई सौ करोड़ की, कई सौ करोड़ की आप अपनी बात फिर से याद करके बोलिए।
अरे सुन तो लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए जरा, मेरी बात सुन लीजिए।
कई सौ करोड़ की है ना?
त्रिपाठी जी, हो सकता है कि रकम के आंकड़े, क्योंकि रकम आपने खर्च की है, आप बेहतर बता पाएंगे, मैं अपने रकम पे बात नहीं कर रहा, मैं कहने की ये बात कर रहा हूं, सुन तो लीजिए, थोड़ा धैर्य रख लीजिए, थोड़ा धैर्य रख लीजिए, सुन लीजिए मेरी बात।
अरे नहीं, आपने कहा कई सौ करोड़ की है। अरे भाई तो आप विपक्षी दल है, आप जो भी कहिए तो ज़िम्मेदारी से कहिए ना। नहीं नहीं, आप कई सौ करोड़ कहेंगे और हम कुछ कहे भी ना।
तो आपने ऐसी तमाम मूर्तियां लगाई हैं
आप झूठ बोल रहे
नहीं, विरोध मूर्ति
जो आप
हैं एक
को लेकर आए, महापुरुषों को
विरोध तो नहीं है, मैं
जिम्मेदार चैनल पर बैठ
लेकर आए
तो कह रहा
करके।
या उस पर खर्च की गई रकम को लेकर आए।
हूं मुझे दीनदयाल उपाध्याय जी के भी मूर्ति पर विरोध नहीं है, मुझे किसी भी महापुरुष के जिसको जिसके लोगों के ऊपर आस्था है मुझे विरोध नहीं है।
हम्म हम्म। नहीं, जब मूर्ति लगवाते हैं तो यही तथ्य रखे जाते हैं कि अभी तक इन महापुरुषों की उपेक्षा हुई थी, इसके लिए मूर्ति लगाई जा रही है।
नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, मैं मैं सिर्फ ये मैं सिर्फ ये इतना कहना चाहता हूं कि इस बात को समझिए आप कि फिजूल खर्ची की जहां तक बात आ रही है तो ऐसी तमाम फिजूल खर्चियां फिर तमाम पार्टियों ने मूर्तियां लगाई हैं, उस पर भी आएंगी।
हम्म हम्म। अयोध्या में बड़ी मूर्ति लगाने की तैयारी है।
दूसरी चीज बिल्कुल नहीं, वो नहीं, वो तो छोड़िए, जाने दीजिए।
अरे भाई
अभी मैं
हम्म
अखिलेश जी की मूर्ति कब लगवा रहे हैं आप?
आपको बताऊं कि गुजरात में जो, एक मिनट राकेश भाई मेरी बात आ जाने दीजिए, फिर मैं आपकी बात में नहीं बोल रहा हूं,
अखिलेश यादव जी की मूर्ति कब लगवा रहे हैं आप?
हम्म
सुन लीजिए। गुजरात में तीन हजार करोड़ से ज्यादा की एलएनटी की मूर्ति लगाई गई जो चाइना में निर्मित होकर के आई, चाइना मेक इन चाइना है, और वहां के जो किसान हैं उनकी भूमि
हम्म
फिर देखिए झूठ बोलना शुरू किया, फिर झूठ बोलना शुरू किया।
अधिग्रहित की गई, उनको पैसा नहीं दिया गया है।
ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है।
अभी तीन चार हजार करोड़ रुपए उसमें जाने हैं।
टीवी चैनल पर बैठ करके आप जवाबदेही समाप्त कर देंगे क्या?
वो किसान डेली का डेली आंदोलित है, वो किसान और कौन है?
अरे भाई राजनीतिक नेतृत्व की इसी नाते जवाबदेही खत्म हो रही है, उसके दोषी आप जैसे लोग माने जाएंगे।
वो दलित है, वो पिछड़ा है, वो गुरबा है, उसकी बात ये त्रिपाठी जी नहीं करेंगे।
जो जो मन में आता है, जो मन में आएगा बोल देंगे।
दूसरी चीज मैं आपको कह दूं, ये देखिए, आपको मैं साक्ष्य दे रहा हूं, आपको मैं साक्ष्य दे रहा हूं, आपको मैं फिजूल खर्ची का साक्ष्य दे रहा हूं।
अरे भाई ज़िम्मेदारी से बोलिए आप। अभी कई सौ करोड़ की मूर्ति कह रहे थे, अब कह रहे मेड इन चाइना है। अरे भाई आपको ज़िम्मेदारी के साथ बोलिए ना।
ये देखिए जरा कैमरा पर्सन इसको दिखाएं, ये ये उनतीस ये उनतीस फ्लीट की गाड़ियां हैं जो गोरखपुर में खाली योगी जी के को कवरअप करने के लिए ली गई हैं और ये गोरखपुर के पुलिस लाइंस में रखी गई हैं।
अरे भाई फिजूल खर्ची नहीं, आप लगातार झूठ बोल रहे हैं, आपको तथ्यांक जानकारी नहीं है।
ये सफारी गाड़ियां हैं, टाटा की वीवीआईपी एसयूवी सफारी गाड़ियां हैं। तो ये भी पैसा का दुरुपयोग है टैक्स पे का। जो ये नाम बदल रहे हैं, क्या इलाहाबाद बदल गया प्रयागराज बदल देने से? लेकिन करीब बारह हजार करोड़ रुपया इस पर प्रयागराज पे खर्चा हुआ। इसी तरीके से तमाम जो नाम ये बदलते चले जा रहे हैं, उस पर कई हजार करोड़ रुपए देश के टैक्स पे का खराब हो रहा है।
अरे भाई टीपू नाम बदल लेने से अखिलेश जी बदले क्या? मुलायम सिंह यादव जी के जो बेटे टीपू जिनका नाम था, जिनका नाम उन्होंने बदल करके अखिलेश यादव कर दिया, उससे अखिलेश यादव जी बदल गए क्या?
तो राकेश भाई, मैं बीस बार कहता हूं कि हर राजनीतिक दल को यह बात सोच लेनी चाहिए कि अगर आप एक उंगली किसी की ओर उठाते हैं तो ऐसी सौ गलतियां आपने की है।
कैसा तर्क कर रहे हैं? कोई भी तर्क मन में आएगा। प्रयागराज बरसों बरस से उसका नाम था, मुगल दास्ता में उसका नाम बदला गया था, और आप जैसे लोग जो स्वाभिमान शून्य हो गए,
इसीलिए मैं कहता हूं कि आप कत्ल करते हैं, आप खुद को कुछ नहीं कहते और दूसरा आय लेता है,
ठीक है, अब राकेश
जिनका स्वाभिमान
तो
त्रिपाठी।
जी को
आप उन्हें
पूछेंगे आप।
जवाब देने दीजिए, ठीक है।
मीडिया के साथ मिलके
राकेश त्रिपाठी जी को
मुलायम
बदनाम कर देते हैं।
जवाब देने दीजिए, ठीक है।
सिंह यादव जी ने, मुलायम सिंह यादव जी ने, मुलायम सिंह यादव जी ने अंबेडकर स्मारक को अय्यासी का अड्डा कहा था।
राकेश त्रिपाठी जी बताइए।
क्या समाजवादी पार्टी आज मुलायम सिंह यादव जी के उस बात के लिए माफ़ी मांग रही है? माफ़ी मांगी आप उसके लिए कि वो अय्यासी का अड्डा कहा था मुलायम सिंह यादव जी ने?
बिल्कुल नहीं कहा था। कहां है जरा सबूत दिखाइए आप मुझे, आप साक्ष्य दीजिए, साक्ष्य की बात कीजिए,
नहीं, विरोध तो
अरे मैं आप गूगल सर्च
वरना हम ऐसे ऐसे
किया था, मूर्तियों का
करिए,
आरोप आप पे जड़
विरोध तो सपा ने
गूगल सर्च करिए, आपके
देंगे कि
किया था, कपिल
मोबाइल पर
जिसका आप भी नहीं दे
जी।
गूगल बहुत सारे बार बार मोबाइल उठाकर देख रहे हैं।
पाइएगा। आप उन्हीं बातों को रखिए जिनका आप एविडेंस दे सकते हो।
मोबाइल मैं तो चुनौती देकर कह रहा हूँ, जब ये बहस देख रहे हैं दर्शक अपने मोबाइल पर गूगल सर्च करें, मुलायम सिंह यादव अय्यासी का अड्डा बहुजन स्मारक, खबर मिल जाएगी आपको।
अगर कोई एविडेंस आपके पास नहीं है तो इस तरह के फालतू की बात प्रदेश की आम जनता में वैमनस्यता फैलाने के लिए नहीं करनी चाहिए। कम से कम हम लोग एक ओहदे पे बैठे हुए लोग हैं, आदर्श के रूप में हमें हमारा समाज लेता है। तो राकेश त्रिपाठी भाई,
ठीक है, मूर्तियों का विरोध हुआ था,
अरे भाई ओहदे पर बैठकर
जिस चीज का एविडेंस
ये बात तो तय है।
लगातार झूठ बोल रहे हैं आप,
ना हो उसकी
सपा
आप
बात नहीं करनी चाहिए।
सरकार में मूर्तियों को
स्टूडियो में बैठ करके जिसको
मैंने आपको हर बात का एविडेंस दिया
गलत ठहराया गया था, ये बात तो
करोड़ों लोग देख रहे हैं,
है,
है, ठीक है।
आप लगातार झूठ बोल रहे हैं, आप तथ्यात्मक त्रुटियाँ कर रहे हैं, और कम से कम एक अधिवक्ता के तौर पर आपको तथ्यात्मक त्रुटियाँ नहीं करनी चाहिए।
हर बात का मैंने आपको प्रूफ दिया है, आप भी प्रूफ दीजिए, फिर हम आपके बातों को जवाब देते हैं। लेकिन ये तो भारतीय जनता पार्टी का काम है कि ये आरोप लगाते हैं और किनारे से सरक
अरे भाई आप मैटर ऑफ़ फैक्ट्स तो कम से कम ठीक रखेंगे, आप
ठीक है,
जाते हैं, ये आरोप लगाते
मैटर ऑफ़ फैक्ट्स को ही गलत करेंगे।
ठीक है, आपकी बात आ गई,
हैं और फिर किनारे से सरक जाते हैं।
आप तर्क करिए,
यही त्रिपाठी जी आप लोग का कल्चर है।
आपकी बात आ गई। हम्म ठीक है। उमाशंकर जी, आपको क्या लगता है जिस तरह से मूर्तियों पे ये महाभारत हो रही है, यही BJP है जो सरदार पटेल की उपेक्षा का आरोप लगा रही थी, अंबेडकर की उपेक्षा का आरोप लगा के मूर्तियों का अनावरण किया गया, लोकार्पण किया गया, और अब यहाँ पर सवाल फिजूल खर्ची का।
नहीं नहीं आप तर्क करिए, आप तर्क करिए, लेकिन कम से कम फैक्ट्स को तो ठीक रखिए।
देखिए शैलेंद्र जी, BJP की
हम्म
नहीं देखिए, मैं मूर्तियों का, मूर्तियों के विरोध में बिल्कुल नहीं हूँ।
असल में सबसे बड़ी
हम्म
जो भी मूर्तियाँ लगाई जानी हो बिल्कुल लगाइए, मान्यवर कांशीराम जी की भी मूर्ति उचित है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपत्ति है कि कोई व्यक्ति जीवित रहते हुए सरकारी खर्च पर
समस्या क्या है? राकेश जी सुन लीजिए, राकेश जी, राकेश जी,
तो Mayawati
मूर्ति कैसे लगा सकता
राकेश जी, शैलेंद्र जी मुझे बोलने दीजिए, मुझे बहुत कम समय मिला
की मूर्तियों का आपको खाली विरोध है? हम्म हाँ
नहीं,
अभी तक।
Mayawati जी की मूर्तियों का विरोध है, हजारों
कांशीराम जी खुद चाहते थे कि हमारे
सुन लीजिए,
करोड़ रुपए के, हजारों लाखों करोड़ रुपए से जो लगा, लगाए गए हाथी है, उन हाथियों पर हमारा विरोध है, क्योंकि वो बहुजन समाज पार्टी का इलेक्ट्रॉनिक सिंबल है,
मृत्यु के बाद हम, हमारी जो है बहन Mayawati जी की भी मूर्ति साथ में लगे, तो ये तो उनका एक तरीके से जो वसीयत किए थे वो काम है।
उसका सम्मान किया गया।
इलेक्शन सिंबल है।
ये, ये जनता चाहती थी, ये प्रदेश की जनता चाहती
मुझे, मैं, मैं चाहता हूं
हम्म
थी उस समय की तत्कालीन चुनी हुई सरकार थी।
मुझे भी बराबर का समय मिले, मैं चाहता हूं मुझे भी बराबर का समय मिला, सबको मैं धैर्य से सुन रहा हूं।
ठीक है, उमाशंकर जी को बोलने दीजिए। हम्म हाँ, उमाशंकर जी। हम्म
देखिए, पहली बात तो ये कि मुझे लगता है राकेश त्रिपाठी जी को याद होगा कि जब इनकी सरकार बनी तो जितने भी डिवाइडर थे, जितने भी सरकारी बसेस थीं, यहाँ तक कि सिया वक्फ बोर्ड की बिल्डिंग हो गई, सबको भगवा रंग से रंग दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
इसमें कौन सा जनहित जुड़ा था, ये मुझे राकेश त्रिपाठी जी अभी बताएँगे।
सही बात।
दूसरी बात आ, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की
आप बताओ।
हम्म
सबसे बड़ी समस्या क्या है? असल में आज तक इनके पास, इनकी पूरी पार्टी का इतिहास अगर देख लिया जाए, आरएसएस 1925 से लेके जनसंघ से होते हुए 1980 में भारतीय जनता पार्टी के अस्तित्व में आने तक, इनके पास ऐसा कोई महापुरुष है ही नहीं है जिसका योगदान देश की आजादी की लड़ाई में रहा हो, जिसका योगदान देश को बनाने में रहा हो।
हम्म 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 हम्म
तो फिर ये मूर्ति किसकी लगाएँगे, इसलिए ये इसका विरोध करते हैं। कोई प्रेरणा स्रोत अगर भारतीय जनता पार्टी के संपूर्ण इतिहास में, भारतीय जनता पार्टी की संपूर्ण वंशावली में कोई प्रेरणा स्रोत हो जिसकी मूर्ति ये लगा के गदगद हो और प्रदेश और देश भी प्रेरणा ले, तो राकेश जी आज कम से कम Bharat Samachar के चैनल पर आपके अखाड़ा के दर्शकों को बताएं।
हम्म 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 हम्म।
मेरी जो समझ कहती है कि इनका योगदान देश में पॉजिटिव होने के बजाय हमेशा नकारात्मक रहा, जिसको इन्होंने वीर बना के, आप देखिए, मैं लास्ट बात कह दूं शैलेंद्र जी, आप देखिए वीर सावरकर की मूर्ति लगाते, बात तो करते हैं लेकिन मूर्ति लगाने से डरते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है, पॉजिटिव माहौल रहा है कि यहाँ पर politics हुई है, तमाम सवाल है। हम्म। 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 हम्म।
इसलिए डरते हैं क्योंकि इतिहास का जो काला अध्याय है वो खुल के देश के सामने आ जाएगा, इसलिए वो उनकी भी मूर्ति लगाने से डरते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने अंग्रेजों से माफी मांगी थी,
ये कभी स्वीकार नहीं करते हैं कि ये गोडसे
ठीक है। हम्म।
लिखित माफी मांगी थी अंग्रेजों से।
के समर्थक है कि विरोधी है कि पूजक है, ये कभी स्वीकार ही नहीं करते।
मूर्ति पर माहौल कौन बना रहा? हाँ, और मूर्तियों की सियासी माया अपनी जगह है। ठीक है, प्रतीक सोम जी कहिए, आपकी बात अधूरी रह गई।
ये तीन प्रश्न तीन प्रश्न उमाशंकर जी ने किए हैं।
हम्म। ठीक है, राकेश जी आपको मौका देंगे, प्रतीक सोम जी की बात आ जाए।
मैं तीनों प्रश्नों का सिलसिलेवार तरीके से जवाब दूंगा।
एक राकेश भाई एक मिनट मैं जवाब दे देता हूं जी।
हाँ राकेश जी आपकी बात, आपको जवाब लेंगे, लेकिन प्रतीक सोम जी की बात आ जाए। हम्म। जी प्रतीक सोम जी बताइए।
मैं कपीश जी अभी कह रहे थे, मैं उनको बोलना जी मैं उनको बोलना चाहूंगा, by shouting loud facts will not change.
हम्म। hmm. Hmm.
Fact is कि स्टेट के एक्सचेकर का पैसा गया है और वो पैसा पब्लिक वेलफेयर के लिए नहीं लगा। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली कहता है कि वेलफेयर ऑफ द स्टेट होना चाहिए।
हम्म।
किसी पत्थर की मूर्ति को बना के जब हजारों करोड़ रुपए खर्च होते हैं तो उस चीज का संज्ञान कोर्ट जरूर लेगा और लॉ ऑफ लैंड अपने आप जो है वो काम करेगा।
हम्म। हम्म।
तो प्रतीक जी, जो इन्होंने नामकरण चेंज किया है, इन्होंने इलाहाबाद से प्रयागराज किया है, क्या माननीय Supreme Court में एक याचिका डालेंगे तो ये भी तो ये भी तो ये पैसे का दुरुपयोग टैक्स पेई का माना जाएगा, ये माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा?
जो आप बात कर रहे हैं कि योगी जी ये टाटा सफारी गाड़ी या फलाना गाड़ी लेके चल रहे हैं, तो आप एक मिनट मेरे को कंप्लीट करने दीजिए। तो आप, आप भी जाके Supreme Court में एप्लीकेशन लगाइए, आप Supreme Court में जाके पीआईएल लगाइए। और आपको यह बता दूं कि कोई गाड़ी या व्हीकल जब स्टेट गवर्नमेंट यूज करती है वो फिक्स्ड एसेट के अंदर इन्वेस्टमेंट होता है, उसका रिटर्न जो होता है वो वेलफेयर ऑफ द स्टेट के लिए यूज होता है।
हम्म।
लेकिन क्या एक पत्थर की मूर्ति कहां से स्टेट का वेलफेयर कर
नहीं तो एक आदमी
हम्म।
रही है, आप ये बात बता दीजिए।
की फ्लीट हमेशा चेंज हो जाएगी, केवल एक जिले के लिए उनकी फ्लीट स्वराज की, आप देखिए ये गलत बात है।
और अगर आपको इस बात के अंदर दर्द है तो आप जाके Supreme Court में एप्लीकेशन लगाइए।
और दूसरी बात, आप वाहन खरीदते ही 20% तो आप वैसे ही रिड्यूस कर लेते हैं उसका दाम, तो ये तो प्रदेश को चूना लग रहा है और एक जिले के लिए ली गई है, वो जब बाहर रहेंगे तो उसका यूज
ठीक है,
तो आप जाइए,
ठीक है,
नहीं होगा सरकार में,
आप लगाइए
ये सवाल हो सकते
तो
ना Supreme कोर्ट में, आपको
हैं, दुरुपयोग
ये तो गलत बात है।
कौन रोक
का मामला है, लेकिन
और
रहा है कपीश जी?
मामला भी मूर्तियों को
प्रयागराज का जो नाम
आप अपने
लेकर ही है, मूर्तियों
चेंज किया गया,
काउंसिल के
पर सियासत को
जो
थ्रू आप
लेकर है।
तमाम अयोध्या
आप आप
ठीक है
का फैजाबाद से
पीआईएल लगाइए
कपिल जी,
अयोध्या किया
Supreme Court में।
ठीक है।
गया, इसको आप किस तरीके से मानते हैं?
आपको लगता है गलत हो रहा है तो लॉ तो सबके लिए बराबर है, India रूल ऑफ लॉ से ही गवर्न हो रहा है।
प्रतीक सोम जी, पहले ये बता दीजिए कि जो अयोध्या का फैजाबाद का नाम अयोध्या किया गया, इलाहाबाद का नाम प्रयागराज किया गया और तमाम जगहों का नाम बदला गया,
हम्म। इसमें कौन सा लोक कल्याण हो
हम्म।
दीनदयाल उपाध्याय रखा गया, तो ये आप बताइए ये कौन से किताब में लिखा है, ये फिजूल खर्ची है कि नहीं?
ठीक है, ये अपना सरकार का फैसला हो सकता है, इसमें दुरुपयोग हुआ है, ये क्या ये बात का सवाल है? आज सवाल मूर्तियों को लेकर है।
कम से कम आप भाजपा पे भी तो उंगली उठा दे।
कालीचरण जी ठीक है,
जी जी।
आप तो एक अधिवक्ता के रूप में बैठे हैं,
कपिल जी आपकी बात आ गई,
कपीश जी मैं
मैं तो
कालीचरण जी को बोल लेने दीजिए।
लॉयर हूं, लॉ की बात करूंगा,
एक प्रवक्ता के रूप में बैठा हूं।
ठीक है कपिल जी आपकी बात आ गई।
नाम बदलने में कोई इलीगैलिटी नहीं है।
कालीचरण जी आपको क्या लग रहा है, मूर्तियों के नाम पर सियासत हो रही है, महापुरुषों को
It is the prerogative of a state government.
तो जब वो
State government के
अपने खेमे में करने
हो
अधीन होते हैं है ये
के
है,
सारे डिसीजन।
लिए इस तरह के आरोप, इस तरह की सियासत।
वो नीति निर्देशक तत्व के तहत आ सकता है तो मूर्तियाँ लगाना क्यों नहीं आ
ठीक है, कालीचरण जी को बोल लेने दीजिए।
देखिए,
सकता है? प्रश्न इसी बात का है प्रतीक
हाँ का, कपिल जी, अब
हाँ
सोम जी।
कालीचरण जी को बोल लेने दीजिए।
हाँ देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि जैसा जैसा कि सम्माननीय प्रतीक सोम जी ने भी कहा और माननीय कोर्ट ने भी अभी एक टिप्पणी की है, मेरा ये कहना है, माननीय कोर्ट का मैं पूरा सम्मान करते हुए कह रहा हूँ, माना कि कोर्ट जैसा कि सोम जी ने कहा है कि इसके विपक्ष में या माने यह कहेंगे कि इनका पैसा देना चाहिए।
हाँ, इसके बाद राकेश जी से जवाब लेंगे। हम्म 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 हम्म
अब माना कि पैसा बहन Mayawati जी भरपाई कर देती हैं, तब वो मूर्तियां तो वहीं रहेंगी भाई, फिर तो वहीं रहेंगी सब कुछ।
हम्म हम्म हम्म
माने ये एक, और दूसरी बात तो ये एक महत्वपूर्ण बात है कि सम्मानीय कोर्ट तो सब चीज़ों का संज्ञान लेगा
ले जाए उठा के घर अपने,
हम्म
भाई। ये यदि हम पे कर देते हैं तब तो वो मूर्तियां जायज हो गई हैं, हाथी भी जायज हो गए हैं, सब कुछ जायज हो, क्योंकि हमने पे कर दिया।
हम्म
सबसे बड़ी समस्या ये है। और दूसरा ये है कि जैसे अभी सोम, आदरणीय सोम जी कह रहे थे कि वेलफेयर की बात है, तो
तो घर ले जाइए उठा करके मूर्तियां।
हम्म
बताइए भाई, बेल जितनी भी मूर्तियां लगी हैं उनसे फिर सब सबका वेलफेयर का मूल्यांकन किया जाएगा।
हम्म ठीक है, राकेश त्रिपाठी जी बताइए, कई आरोप आपके ऊपर लग गए अब तो।
मैं दो तीन बातें, एक तो पहले कुछ बातें मैं नहीं थोड़ी
नहीं, उनके ऊपर आरोप नहीं लगा रहा हूं मैं, तो बात अपनी रखी है।
हम्म नहीं, कपीश जी ने भी लगा दिया, उमा शंकर जी ने भी लगा दिया।
थोड़ा सा समय इसलिए लूंगा। उमाशंकर जी ने दो तीन बातें कही। एक बात उन्होंने कही कि भगवा रंग में हमने रंगने का काम किया है, भगवा रंग में रंगने का काम किया।
हम्म हम्म
देखिए, कोई भी बिल्डिंग उसका रिनोवेशन होता है, उस पर रंग रोगन का काम होता है, और रंग रोगन का काम होते समय अगर उसको सफेद रंग से रंगा जाए
हम्म
भगवा का ही हो।
या भगवा रंग से रंगा जाए, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए।
हम्म हम्म
लेकिन कांग्रेस पार्टी या विपक्षी दलों को भगवा रंग से जाने क्यों चिढ़ है, जो सूर्य का रंग है, जो अग्नि का रंग है, जो भारत के तिरंगे का रंग है, उससे न
तो हरे रंग से रंगवा दिए होते, क्या दिक्कत थी?
हम्म नहीं, मूर्तियों पर
जाने क्यों चिढ़ है, इसलिए उसको लेकर के इनके मन में पीड़ा
हरे रंग से भी त्योहार
महाभारत क्यों, आप ये बताइए।
आती है। रंग
चिढ़ते हैं।
राकेश जी, तिरंगे से आपको 50 साल तक चिढ़ा, मैं तो यही कह रहा था।
रोगन करना स्वाभाविक सामान्य प्रक्रिया हर वर्ष होता है, पहली बात। दूसरा प्रश्न इन्होंने कहा कि महापुरुष भारतीय जनता पार्टी के पास अपने कोई नहीं है।
आपने तिरंगे झंडे का विरोध किया था,
हाँ,
मुझे इस बात को लेकर के बड़ी पीड़ा है।
इतिहास को पलटिए और
बहुत अच्छा।
आप महापुरुषों को दलगत राजनीति में क्यों बांटना चाहते हैं?
पढ़िए। आपने राष्ट्रगान का विरोध किया था,
आप क्यों कब्जा करना चाहते
हाँ
आपने
हैं कि महात्मा गांधी
बिल्कुल सही बात है।
तिरंगे झंडे का विरोध किया था।
कांग्रेस पार्टी के राजनेता हैं? आप क्यों कब्जा करना चाहते हैं कि स्वामी विवेकानंद फलाना
आपके विरोध के बावजूद तिरंगे झंडे को
ठीक है, किसने किन मुद्दों पर
किसी राज
स्वीकार
विरोध
सामाजिक संगठन के नेता
किया गया।
किया वो अलग का विषय हो सकता है, पर
हैं? आप क्यों कब्जा करना
आपके विरोध के
आज विषय
चाहते हैं?
बावजूद
ये कब्जा करना बंद
मूर्तियों को लेकर है। जिस तरह
राष्ट्रगान को स्वीकार किया गया।
करिए। महापुरुष पूरे देश के लिए होते हैं,
नागपुर में
हमारे पास वक्त की कमी है, उमा
पूरे समाज के लिए होते हैं।
50 साल
शंकर जी हमारे पास वक्त की
दीनदयाल
लग गए
कमी है।
उपाध्याय जी का एकात्म
आपको तिरंगा झंडा
हम्म
मानव दर्शन केवल भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को पढ़ना चाहिए
फहराने में, आपको 50 साल से ज्यादा लग
ठीक है,
ऐसा नहीं है।
गए
सियासत में अपने अपने सवाल
एकात्म मानव दर्शन
राष्ट्रगान को
हो जा।
पर आज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में आज से
स्वीकार करने में। आपके
ठीक है उमा शंकर जी,
लेकर के तमाम अमेरिकन
किसी भी शाखा में,
हमारे पास वक्त की कमी है, सियासत
यूनिवर्सिटी में आज एकात्म मानव
आरएसएस के किसी भी
में सबके अपने सवाल
दर्शन पर रिसर्च हो रहा है।
शाखा में
हो सकते हैं, लेकिन अगर
अरे भाई उमाशंकर
आज भी
कोर्ट, Supreme Court अगर
जी, आप
राष्ट्रगान
इस तरह के सवाल
सवाल भी
नहीं गाया
करे,
पूछेंगे, जवाब भी नहीं।
जाता, आज भी राष्ट्रगान नहीं गाया जाता, ये शर्मनाक है।
सार्वजनिक धन के दुरुपयोग का सवाल उठाए और सवाल इस तरह के हों कि सार्वजनिक धन का दुरुपयोग हुआ है, तो आखिर मूर्तियों पर महाभारत क्यों, और आखिर महापुरुषों की खेमेबंदी करके कौन अपना सियासी नफा नुकसान देख रहा है, इन तमाम सवालों के जवाब यहाँ आने बाकी हैं। लेकिन फिलहाल आज की बहस में इतना ही। तमाम मेहमानों, तमाम दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
त्रिपाठी जी की क्लास।